सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes with Sumit Zen YouTube Channel में तो सात्यों स्टार्ड हो चुक है आज का इस सेशन सबी लोग एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे और 2020 टेस्ट सीरिज से आपको जुड़ जाना है ठीक है? एक बार लाइक जरूर करना है और जिन्होंने अभी तक Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया है वो आज ही Self Study Classes को दोस्तो एप को डाउनलोड कर लें और 2020 टेस्ट सीरिज से आपको जुड़ना है जो की बिलकुल फिरी है सब्ता में दो दिन आपके लिए दोस्तो एक टेस्ट सीरिज करवाई जाती है ठीक है? तो जिन भी सातियों को न्यू बैच में जुड़ना है दोस्तो और निचोड किलास है यानि कि TGT, PGT, Special निचोड किलासों में जिनको जुड़ना है वो आज ही एड़ीसल ले लें दोस्तो अभी आप 1099 में एड़ीसल ले सकते हैं है ना बहुत सारे स्टुडेंट ने ले लिया है अब आपकी बारी आप भी ले सकते हैं आपको अगर अच्छी तैयारी करना है है ना तो Self Study Classes एस एप को आज ही डाउनलोड कर लें लाइब किलासों के माध्यम से, रिकॉडट किलासों के माध्यम से, निचोड किलास के माध्यम से, टिर्की वीडियो और दोस्तो टॉपिक वाइज टेस्ट के माध्यम से आपका अध्यान बेहित्तर होगा है ना तो जिन्वी सात्कियों को start दोस्तों पढ़ना है और सुरुआत से पढ़ना है तो सुरुआत से बैच start हो चुका है है ना आप भी पढ़ सकते हो दोस्तों सुरुआत से अध्यन कर सकते हो तो आज ही दोस्तों self study class ये से आप download करें और दोस्तों इस course से जड़ने के आपको बताना है ये पंक्ती किसकी है बताइए अजगर करेना चाकरी पंची करेना काम ये पंक्ती किसकी है तुलिसी दास की शूर दास की रय दास या फिर मलूक दास की ये पंक्ती आपको चैन करना है दोस्तों इस पंक्ती के जो रचनाकार है वो कौन है जल्दी से कार कौन माने जाते हैं अजगर करेना चाकरी और पंची करेना काम और आपने बिल्कुल सही आंसर बताया है कि सर यह जो पंक्ती है ना तो तुलशी दास्की है ना सूर्दास्की है ना र्यदास्की है यह पंक्ती है मलूक दास्की यानि कि आपका उत्तर चार नम्मर की ओर च तो आपको बताना रजब के गुरू कौन थे नानक थे दादू दयाल थे रैदास थे या फिर मलूक दास थे रजब के गुरू कौन थे एक कुश्चन आपको बताना है और दोस्तों लाइक जरू कर देना अच्छा कुश्चन है और आप लोगों ने बिलकुल अच्छा बताय है उत्तर बताया है कि सर रजजब के जो गुरू माने जाते हैं वो माने जाते हैं दोस्तों कौन दादू दयाल दादू दयाल माने जाते हैं राइट आंसर है बी नमर आपका बिलकुर शही है लेकिन एक क्वेस्चन और पूछा जाता है दोस्तों कि दादू दयाल की बानियो किस नाम से किया था ये आपको बताना है जल्दी से सभी लोग बताएंगे ये प्रशन आपके लिए दिया गया है फटापट से अंगला क्वेस्चन है दोस्तों है ना सबंगी रचना किसकी है बताना है आपको रजजब की दादू दयाल की रैदास या फिर पीपा की बताएं बहुत बढ़ी आंसर बताया है अनूपराजपुजी वेरी गोड है ना ममता जी अंग बधू नाम से किस नाम से किया था रजजब ने अंग बधू नाम से किया था ये आपको याद रख्टे ना है दादू दयाल की बाणियों का संकलन रजजब ने किया था अंग बधू नाम से क्या था अंग बधु नाम से हरडेवानी नाम से नहीं अंग बधु नाम से क्या था जो आपका बिलकुर साही है अब आपको बताना है कि हरडेवानी नाम से किस ने किया ये भी कॉस्चन आता है दादू की बाणियों का संकलन हरडेवानी नाम से किस ने किया ये भी आ आपको बताना है हैना सबंगी आप से पूचा गया यह जो रचना है यह रचना किसकी है तो यह रजना दोस्तो रजजब की है रजजब के गुरू का नाम क्या था रजजब के गुरू का नाम था दोस्तो क्या था रजजब के गुरू का रजजब के गुरू का नाम था नानक ठीके आपको सबी को पता है बेरी गुड अब आपको हरडे बानी नाम से बताना है किसने दादू की रचनाओं का संकलन हरडे बानी नाम से किसने किया था एक क्वेस्चन भी आता है जल्दी से आपको बताना है अंगला क्वेस्चन है गोस्वामी तुल्शी दास ने राम चरितमानस की रचना किस संबत में की थी संबत पूचा गया आप से बहुत बढ़ी आंसर आया है कि सर संते दास और जगन दास किस नाम कुछ निकिया था संते दास संते दास और जगन दास संते दास और जगन दास ने दोस्तो अंग बदू नाम से दोस्तो रजजब ने दादू की बाणियों का संकलन किया था गोश्वामी तुलशी रास की एज रचना है दोस्तो राम चरित मानस आपको पता है इसमें कितना समय लगा था ये भी सभी लोग बताना इसका आपने संबत पूचा गया तो संबत सीता आपको लगाना है संबत 1631 है ना और दोस्तो अगर इस भी की बात होगी तो 1500 चोहुत्तर ठीक है वेरी गोड आंसर अब आपको बताना है कि राम चरित मानस में कितना समय लगा था कमेंट में सबी लोग बताएंगे अंगला क्वेश्चन है रहीम करत मदनास्टक की भासा क्या है सबसे बड़ी बात तो यही आंसर आपको याद रखना है प्रसन ये भी पूचा जाता है कि मदनाश्टक के रिचना कारगौन है तो आपको बताना रहीम है अब रहीम की जो मदनाश्टक भासा है इसकी भासा क्या है ये भी आपको बताना है सबी लोग वीडियो को लाइक जरू करेंगे और सबी लोगों ने बताया है कि जरक दो वर्स साथ माँ हैं और छबीस दिन दो वर्स साथ माँ हैं और छबीस दिन ये समय लगा था राम चरितमानस की रचना में हैना संबत 1631 इसका रचना काल माना जाता है और यहां पर आपने जो उत्तरचेन किया है दोस्तों वो उत्तरवताया है कि सर मदनास्टक की भासा खड़ी बोल यानि कि आपका ये नमबर बिलकुल सही होता है ये नमबर आपका सही हो जाता है ठीक है अंगला कोस्चन बताना है सूरदास की अधिकतर रचना है किस भासा में हैं सूरदास की अधिकतर रचना है किस भासा में हैं आपको चेन करना है खड़ी बोली में हैं अबदी में हैं ब्रज में हैं या फिर राजिस्थानी में हैं सूर्दास की अधिकतर रचनाएं किस भासा में हैं प्रश्न किरमांक 191 का उत्तर बताना है एक बार लाइक जरूर कर देना सभी मित्रों का है ना मित्रों को दोस्तो और सूर्दास की भासा सूर्दास जी के बारे में अपन पढ और यहां पर आपको पता है कि सूर्दास यानि कि आपका तीन नमबर जो सी नमबर है वो सही हो जाएगा मेला आचल उपन्यास किस अंचल से जुड़ा है दोस्तो मेला आचल उपन्यास के रचनाकार आपको पता होनी चाहिए सबसे बड़ा ए दोस्तो बहुत ही आपको पता है कि मेला आचल किस परकार का उपन्यास माना जाता है वो भी आपको लिखना है जब तक मै आपको एक क्वेश्चन बताताओं कि फणीसो नात रेणु Isto कि रचनाकार है किसके मेला आचल के? आपको दो क्वेश्चन बताना है कि ये मेला आचल में विशेष क्या है दोस्तो और एक किस अंचल से संबंदित उपन्यास माना जाता है? बो देल खंड से संबंदित, पूर्णिया, चथीजगर या फिर दोस्तो आबद से संबंदित माना जाता है कमेंट में आपको लिखना है और बहुत अच्छा अंसर आया सभी लोगों का किसर जो मेला आचल है कि कैसा हो पन्यास है जन्दी से बताईए ये पूर्णिया, बिहार के पूर्णिया से संबंदित है, पूर्णिया अंचल से संबंदित है दोस्तो ये बी नम्मर है जब आप से question पूछा जाता है कि परताम अंचले को पन्यास कौनसा है तब आप उत्तर लगाते हो मेला आचल रचना कार कौन है फणी सोनात रेनू इसका संबंद है पूर्णिया से है ना बिहार के पूर्णिया अंचल से संबंदित है नेक्स्ट है पदमाकर की रचना कौनसी है पदमाकर की रचना कौनसी मानी जाती है दोस्तो एक रचना तो इनकी अपनने पड़ा था प्रबोध पचासा एक रचना पूची जाती है इनकी प्रबोध पचासा किसकी पदमाकर की प्रबोध पचासा लेकिन पदमाकर की रचना यहां पर पूचा गया इस चार हैं दोस्तो प्रेम बाटिका ललत ललाम कभी प्रिया या फिर जगज दिनोद कौनसी रचना है जो दोस्तो पदमाकरजी की मानी जाती है सबी लोग बताएंगे वीडियो को लाइक जरूर कर देना अपने मितनों तक एक बार सेयर कर दें और ज हिन्दी साहत में टेश्ट सिरेज में दोस्तो आप भाग ले सकते हें है ना हिन्दी साहत में दोस्तो शरुवात से अध्यन भी आप कर सकते हो बहुत अच्चा और पदमकर की रचना कूनसी है यह आपसे पूचा गया तब आपका सीधा उत्तर 4 नंबर चला जाता है जगत दिनोध कई बार ये पूचा गया जगत दिनोध के रचनाकार कौन है पदमाकर प्रबोध पचासा किसकी रचना है पदमाकर की बेरे गोड आंसर लहर किस विधा की रचना है दोस्तो ये लहर पूची गई लहर बताना है लहर में दोस्तो चार लंबी कविताएं संकलेत मानी जाती हैं तो आपको बताना है तो जल्दी से बताओ सभी लोग बताएंगे और आपको पता है एक दोस्तों आपने प्रलाइक की छाया पड़ी होगी प्रलाइक की छाया है ना और लहर किस विधा की रचना है ये विधा आपसे पूचा गया अब विधा पूचा गया है तो ज तरी एक काब बिधा की रचना है और इसमें चार लंबी दोस्तों कभिताएं संकलेत हैं और इसमें सबसे बड़ी है कौनसी प्रलाइक की च्छाया इसको भी अपन को यात करना है प्रगती सील लेकक संग की स्थापना कब की गई थी दोस्तों है ना भारत में आपको बताना है कप की गई थी प्रशन अच्छा है वीडियो को लाइक करना है अपने मित्रों तक सेर जरूर करना है और जिन भी सात्यों को एड़ीसन लेना है वो एड़ीसन जरूर लेंगे ठीक है बिलकुल ठीक है और दोस्तों मेरा जो नंबर है वो नंबर है 90986092 और 91 ये हमारा कॉलिंग नंबर है और बॉट्सप नंबर है दोस्तों कौनसा वासट 63305 और 86 ये बॉट्सप नंबर है और एक कॉलिंग नंबर है ठीक है तो प्रगतिसी लेकक संग की स्थापना कब हुई थी तो आपको पता 1936 में हुई थी यानि कि आपका जो भी नंबर है वो बिलकुल चाही है लखनव में इसका प्रताम अदिबेशन हुआ था नागरजुन किस बर्गे के कभी है ये भी आपको नीचे नंबर चल ला है दोस्तों एक बॉट्सप नंबर और एक कॉलिंग नंबर दौनों नंबर चल ला है है ना नागरजुन किस बर्गे के कभी माने जाते हैं ये आप को बताना है प्रगति सी लेकक संग की स्थापना 1936 में हुई थी और 1936 में दोस्तो इसका प्रतम अधिबेशन लखनव में हुआ था और लखनव में इसके प्रतम जो अध्यक्ष थे वो थे कौन प्रेम चंद जी है ना नागर्जुन किस बर्गे के कभी है प्छाया बादी है प्रगति बादी हैं प्रियोग बादी हैं या पर दोस्तो दुवेदी युगीन कभी हैं कैसे है नागर्जुन मैंने कई बार आपको बता दिया कि नागर्जुन दोस्तो इनका जन्म कभ हुआ था नागर्जुन का 1911 में हुआ था 1911 में नागर्जुन का जन्म हुआ ये ज आप से सीधा question पूछा गया तो ये प्रगती बादी माने जाते हैं और जब बात प्रगती बाद की आती है तो प्रगती बाद मार्क्स बाद से प्रभावित माना जाता है प्रगती बाद की बात आती है तो प्रगती बाद के प्रवर्तक पंत माने जाते हैं इनको थोड़ा थ तीसरी आख के रचनाकार कौन है ये आपको बताना है 197 का उत्तर आपको चैन करना है सेर जंग गरग है मिर्दूला गरग है प्रभाकर सोत्री या फिर इनमें से कोई नहीं है कभिता की तीसरी आख कभिता की तीसरी आख के रचनाकार कौन है इसकी रचना किसने की अच्छा question आप से पूछा गया दोस्तों और वीडियो को लाइक जरू करना है और model paper में दोस्तों वो model paper में भी admission आप ले सकते हैं कभीता की तीसरी आख और अच्छा question है यह पूछा भी गया है और आपने बिल्कुर सही आपका बिल्कुर सही है very good answer see number आपका बिल्कुर अंगला question है मली का किस नाटकच की पातर है माधबी minder सूर्की अंतिम करण से सूर्की पहली करण तक असार का एक दिन या पिर आठवा सर्ग मली मल्ली का किस नाटक की पात्र है जल्दी से आपको चैन करना है जल्दी से बताना है है ना उत्तर आपका क्या हो जाएगा मल्ली का किस नाटक की पात्र है ये आपको चैन करना है वीडियो को एक बार लाइक जरू कर देना है मित्रो और सेर जरू कर दें है ना तो ये अच्छा एक दिन दोस्तों काली दास के जीवन पर आधारित है एक कॉस्चन आता है काली दास के जीवन पर आधारित कौनसा नाटक है तो असाड का दिन इसके रचनाकार कौन है बुरिसर इसके रचनाकार माने जाते हैं मोहन राकेस असाड का एक दिन very good, सबी लोगों ने like कर दिया है, बहुत बढ़िया, कुणर नारान किस सब तक के कभी हैं, अच्छा question, कुणर नारान किस सब तक के कभी माने जाते हैं, सबी लोग बताएं, तार सब तक, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा आपको बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा, बहुत अच्छा question है दोस्तों, और वीडियो को like जरू करना है, share कर देना अपने मित्रों तक, कुणर नारान किस सब तक के कभी हैं, और जिन भी सात्यों ने अभी तक self study classes एप download नहीं किया, तो क्यों नहीं किया, करें जल्दी से, play store में सर्च करें self study classes है ना, और कुणर नारान किस सब तक के कभी हैं, इसका उत्तर सीधा सीधा आपको बताना है, तो अपनने पढ़ाता प्रयाक के कुणर केदार, विजय कीर्ती के मद में सर्वेश सुर्बने, एक ट्रिक निकाली थी, तो आपने उत्तर लगाया, कि सरे प्रयाक के कुणर केदार, तीसरा यानि कि तीसरे सब तक से संबन देते हैं, सी नमर आपका बिलकुल सही हो जाता है, जो आपने राइट अंसर बताया है, हरी घास पर छणबर की रचनाकार की रचना है, हरी घास पर छणबर की रचनाकार कौन है, इसका अंसर आपको बताना है, जल्दी से बताएंगे, सभी लोग वीडियो को एक बार लाइक करते हुई स्टेयर करते रहें अपने मित्रों को ठीक है हरी घास पर छण भर इसके रचना कार कौन माने जाते हैं और दोस्तों यह जो हरी घास पर छण भर है कि जो रचना है कि रचना आपने बिलकुर सही बताया बोली सर अग्गे लगा दो है ना अग्ग से बनता है वो बताएं और हिंदी काब मासल बाद की प्रबर्तक कौन माने जाती मासल बाद मासल बाद की प्रबर्तक कौन है आपको बताना है अच्छा कॉस्चन है दोस्तों है ना एक कॉस्चन पूछा जाता है हालाबाद की प्रबर्तक कौन है तो हालाबाद के तो सभी को कि सर हला करते हैं कौन बच्चे तो बच्चन हो जाएंगे हलाबाद बच्चन हलाबाद बच्चन करते ना हला तो हलाबाद बच्चन हरी बंसरा है बच्चन हलाबाद के प्रवर्तक हैं मासलबाद के प्रवर्तक आपको बताना है कौन है जल्दी बताएंगे और बहुत अच् हालाबाद के प्रबर्तक हरिवन्स राय बच्चन ये आपके दोस्तों क्वेस्चन सही हो जाते हैं अंगला क्वेस्चन प्रगति बाद का आधार क्या है ये क्वेस्चन आपसे पूछा गया प्रगति बाद का आधार पूछा गया तो प्रगति बाद का आधार क्या माना आधार क्या है बताए एक कोस्टेंस आये 202 डाउट्स में लिया ता किसी ने है ना लेकिन यहां पर आपको उत्तर बताना है बताए कौन-कौन सही बता रहा है प्रगति बाद का आधार क्या है और यह तो है नहीं रहे स्वाद यहाला बाद भी नहीं है यह प्रकृति बाद क्या होगा दंदात्मक बहुतिक बाद यानी कि आपक डी नमबर सीधा सीधा आंसर डी बिलकों शही हो जाएगा द्वदात्मक का दोस्तों बहुत बाद का आधार माना जाता है अंगले कौस्टें के और बढ़ेंगे रामधार ईसे दिनकर की काब विकर्ति कौन सी है दिनक हैना ये चार विकल्पें दोस्तों और आपको बताना है हैना कि रामधारी से दिनकर की काब किर्थी कौन सी मानी जाती है फटाक से आप लोग लखेंगे वीडियो को एक बार लाइक कर देना अपने मित्रों तक सेर जरूर करती रहें दोस्तों हैना और दिनकर जी का मैंने कई बार आपको बताया कि सर उननीस सो आठ में तो दिनकर का जन्म हुगा परसू राम की प्रतीक्षा इनकी रचना मानी जाती है हैना रामधारी से दिनकर की दोस्तों और वसी एक रचना मानी जाती जिससे घ्यान पीट परुसकार मिला था रामधारी से दिनकर की एक रचना है कौनसी कुरू छेत्र है जबकि लोकायतन ये महाकाब है दोस्तों किसका पंत जी का महाकाब है है ना ये भी आपको पता है नेक्स्ट प्रसनी की और बढ़ेंगे गोरक बानी का संपादन किसने किया इतना अच्छा क्वेस्चन है गोरक बानी का संपादन किसने किया था ये क् जारी पिरसाद दोवेदी ने राहुल सांकृत्याय ने पीताम बर्दत बर्थवाल या फिर राम चंद्र सुकल ने गोरक बानी का संपादन करने बाले जो दोस्तों यहां पर जो बिद्वान है वो बिद्वान कौन है ये क्वेस्चन का अंसर आपको चेन करना है अच्छा प पढ़िया अंसर पुलिसर पीताम बर्दत बर्थवाल ने गोरक बानी नाम से ये दोस्तों इन्होंने किया था चंपादन इन्होंने किया था ठीक है और सी नम्मर आपका बिल्कुर हो जाएगा सिद्ध साहित में सिद्धों की संक्या कितनी मानी इतना सरल कॉश्चन कई विद्ध्वानों ने संध्या भासा कहा है अधिकांस विद्ध्वानों संध्धा भासा मानते हैं है ना उस सिद्ध साहित में सिद्धों की संक्या कितनी मानी जाती है और आपका उत्तर हो जाएगा सिद्धों की संक्या पूलिसर 84 फिर नातों की संक्या अगर पूछ ल गए एक तो सिद्धों की संक्या 84 नातों की संक्या 9 आलबारों की संक्या 12 नैनारों की संक्या 63 ठीक है वेरी गुड अंगला कोस्टिन नरोत्तम दास की प्रिसिद्धी प्रिसिद्ध रचना का नाम बताना है नरोत्तम दास नरो में उत्तम है जो वो है नरोत्तम दास इनकी प प्रिसाद की गुंडा कहानी में भारती इतिहास के किस योग का चित्रण है बहुत बड़ी आंसर गुंडा कहानी है गुंडा क्या देते हैं गुंडा प्रिसाद की कहानी है अब आपको बताना है कि जो गुंडा प्रिसाद की कहानी है इसमें किस सासन का भरती इतिहास का चित्रन किया गया है किस युक का चित्रन किया गया है सल्तनत युक का मुगलकाल का विक्टोरिया का सासन है या फिर इस्ट इंडिया कमपनी का समय कौन सा वरनन किया गया है ये आपको चेन करना है और उत्तर बिलकुर सीधा चला जाएगा पुलिसर पिरसाद की जो गुंडा कहानी है गुंडा कहानी में उत्तर चला जाएगा इस्ट इंडिया कमपनी का दोस्तों इसमें समय का क्या किया गया है इसमें चित्रन किया गया यानि की उत्तर आपका चार नंबर बिलकुर सही है जिन्होंने चार बताया है उनका अंसर बि किसने माना है इसको आपको बताना है गीतिका जी बताइए जैनेंद्र को मानव जीवन का दर्सन सबसे बड़ा कहानिकार किसने माना है या पर दोस्तो नगेंद्र ने नगेंद्र ने माना है या राम बिला स्तरमा या लच्छमी नाराण लाल जैनेंद्र को मानव जीवन दर् दोस्तो ये मनो विश्रेशनबादी अपन्यासकार भी माने जाते हैं है ना तो यहाँ पर जैनेंद्र कुमानव जीवन दर्सन का ये क्वेस्चन है और ये क्वेस्चन आपका सीधा चला जाता है लच्छमी नाराण लाल ने लच्छमी नाराण लाल ने यानि कि D नंबर इन् संबेदना की कहानी कौनसी नहीं है नादान दोस्त चोरी कजाकी या फिर दोस्त सखियां सिसू संबेदना की कहानी कौनसी नहीं है इसका उत्तर आपको लगाना है इसका उत्तर आपको बताना है वीडियो को लाइक और सेर करते रहें अपने मित्रों तक इसी प्रकार से के लिए इन मेंसे कौन सिसु संबेदना की कहानी नहीं है नहीं है पूछा तो आपका उत्तर है दो सक्षियां दो सक्षियां इस सिसु संबेदना से संबंदित कहानी नहीं है यानि कि आपका चार नंबर बिलकुल सही हो जाएगा महादेवी ने गौरा संसमरण किस पर लिखा गोरा संसमरन किस पर लिखा गिलहरी पर गाय पर हिरनी पर या फिर इन में से कोई नहीं गोरा इतना अच्छा कोश्चन है दोस्तों कि महा देवी ने गोरा संसमरन किस पर लिखा है किस पर लिखा पताईए खुरेसी जी बताएं गिलहरी गाय या फिरनी या फिर इन में से किसके उपर किसके उपर लिखा है प्रश्ण किरमांक 210 और इतना अच्छा अंसर आप लोगों का आया है कि सर एक गाय के उपर लिखा गया यानि कि टू नम्मर गाय आपका बिलकूर सही हो जाएगा बी नम्मर आपका राइट अंसर हो जाएगा बेरी गुड नेक्स है आपका ही बाला होगा जिनको फ्री में टेस्ट देना है वो फ्री में 220 2020 टेस्ट सलती है उस टेस्स सीरिज में भी आप ले सकते हैं और सुधिया उस चंदन के बन की ये जो पंगती है ये पंक्ती किसकी है बताएं सबी लोग और अधिकांस लोगों ने जो उत्तर लगाया है वो लगाया है विश्णू कांत किसकी पंक्ती है दोस्तों ये विश्णू कांत की पंक्ती है है ना सुधिया आउस से चंदन के बनकी ठीक है तो आपका उत्तर C की तरफ जाता हुआ C नमबर आपका बिल्कूर सही हो जाएगा नेक्स्ट आपको बताना है रस्मी मानसा नामा कालोचना पुस्तिका के लेका कौन है डाक्टर नगेंदर है डाक्टर नामवर्से है अचार सुकल है या फिर दोस्तो आपको बताना है है ना राक्टर बिद्या नवास मिस्त्र में बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए है ना कंफ्यूज हो गए ना व्यारी गड़ बहुत बढ़िया अब यहां कर बताना है आपको ये बताएंगे सबी लोग कि रस्मी मानसा नामा कालोचना पुस्तिका के लेका कौन है आपको पता है दोस्तो जो हमारे पैड मेंबर साती हैं जनोंने कोर्स लिया है उनके लिए दो थर्टी पर नेचोड किलास होती है लाइफ किलास पाँच बजे ये बिस्त्रे तद्द्दन वाली लाइफ किलास होती है साले छे बजे दोस्तों उनके लिए शुरुआत से अध्यन कर की ओर चला जाता है सी नमबर चला जाता है मानस का हंस उपन्यास के लेका कौन है मानस का हंस अमरतलाल लांगर या स्पाल या रामचन सुकल या फिर रेनू मानस का हंस ये किसका उपन्यास है मानस का हंस और इतना अच्छा क्वेस्चन है सभी से बनेगा सभी लोग लाइक जर पर दें जल्दी से वीडियो को और यहां पर देखो मानस का हंस है यह उपन्यास है किसका बुले सर अमरतलाल नांगर यानि कि यह सुकली जी का तो नहीं है बुले नहीं है बुले सर यह मानस का हंस है अमरतलाल नांगर है ना नेक्स्ट है महा कभी सूर्दास किसकी आलोच किरती है अलोचना किरती बताना महा कभी सूर्दास ये किसकी आलोच किरती है दोसो चौदा कभीर तो आपको पता है कभीर नामा के किरती लिखी दोस्तो आलोचनात्मा किरती हजारी परसाथ दुवेदी से ने लेकिन महा कभी बताना है तो सभी साती बताएंगे महा कभी सूर्दास किसकी आलोचिकृती माने जाती है हजारी पर साथ दोवेदी जिनका जन्म 1907 में हुआ था दोवेदी के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हैं है ना तो आचार नंद दुलारे बाचपेई राचार रामचन सुकल कि एक किर्टी माने जाती है यानि कि आपका उत्तर सी की तरफ जाता है महा कभी सूर्दास महा कभी सूर्दास नावा के कालोचिकृती इन्होंने लिखी है वो लिखी है दोस्तो नंद दुलारे बाचपेई जी ने ठीक है बाचपेई जी ने कभीर नाम से हजारी पर साथ दुवेदी ने लिखी थी ठीक है तो ये आपका एक दोस्तो इन्यों ने भी लिखी नंदुदुरारी बाचपरी ने महा कभी सूर्दास ठीक है इस प्रकार से महा कभी सूर्दास नाम से ठीक है अंगला कोस्चन आजादी के बाद हिंदी कहानी के करम में दोस्तो हिंदी कहान आजादी के बाद हिंदी कहानी के करम है पहला करम कौन सा है पहला क्रम कौन सा है नई कहानी सचेतन कहानी समानतर कहानी पहला क्रम कौन सा माना जाएगा बताएं आजादी के बाद कितना अच्छा कॉस्चन है और बहुत सारे लोग बता रहें नई कहानी कुछ लोग बता रहें सचेतन कहानी लेकिन आपका उत्तर है नई कहानी है ना या यानि कि आपका दो नमबर बिलकुर सही है तू नमबर आपका राइट आंसर हो जाता है वेरी गोड आंसर हिंदी भासा का उदगम और विकास के लेखक कौन है इतना अच्छा क्वेस्चन पूचा गया हिंदी भासा का उदगम और विकास अब देखो कितने लोग सही उत्तर बताते हैं हिंदी भासा का उदगम और विकास के लेखक कौन माने जाते हैं कन्फ्यूज कन्फ्यूज बताईए हिंदी भासा का उदगम और विकास के लेखक कौन माने जाते हैं नगैंद्र हैं रामचन सुकल हैं उदय नारान तिबारी या पिर हजारी प्रसाथ निखेक कौन हैं देखते हैं कौन बतारा रहा है बहुत सारे लोग इसमें सीदा सीदा उत्तर मारेंगे मुझे पता है बोले सर आओ देखाना ताओ वोई क्वेस्चन है वोई क्वेस्चन है एक वर हम पूछ लिजा रहा है आपका हिंदी साहित का उदभाव और विकास देखो बहुत सारे लोगों ने आओ देखा ना ताओ और लगा दिया हजारी परसाद दुवेदी पूरा इंतजार कर रहे हम आपके उत्तर का और आप लोगों ने बहुत मस्त तरीके से बढ़िया तरीके से लगाया पूरी ताओस से उत्तर हजारी परसाद दुवेदी लगाया है मैं देख रहा था बहुत सारे लोगों ने हिंदी भासा का पूचा गया यहाँ पर उत्तर है जबकि उदाइनारान तिबारी यह चार नमबर सही है है ना और पूरी तागस से उत्तर लगाया लोगों ने हजारी पिरसाद दुवेदी जबकि आपको पता है हजारी पिरसाद दुवेदी क्या हिंदी साहित का उदभाव और बिकास है हिंदी साहित का उदभाव और बिकास हजारी साहित का और भासा का अलग-अलग है ना हिंद हिंदी उपन्यासों की सरचना के मूल आधार क्या है मूल आधार बताना है बंगला के उपन्यास मराठी उपन्यास फ्रेंच उपन्यास या पिर अंग्रेजी उपन्यास कौन से उपन्यास माने जाते हैं बताएं हिंदी उपन्यासों की रचना के मूल आधार है तो क्या है मू पूल आधार क्या माने जाते हैं है ना बंगला के उपन्यास माने जाते क्या मराठी के उपन्यास माने जाते हैं इसका उत्तर आपको बताना है और उत्तर आपका हो जाता है क्या हो जाता है बुलिस्तर ये जो है ना हिंदी उपन्यासों के माने जाते हैं कौन से उपन्यास माने जाते हैं हिंदी उपन्यासों की सरचना सरचना के मूल आधार सरचना के मूल आधार माने जाते हैं तो मूल आधार मान जाते हैं अंग्रेजी के उपन्यास। मूल आधार कुछ मान जाते हैं अंग्रेजी के उपन्यास। अंग्रेजी के ढंका हिंदी का प्रथम मौलेक उपन्यास कौन सा है। तो आपको पता है बुड़ी सर कौन सा है। उत्तर आपका होगा अंग्रेजी के उपन न्यास क्यानिकि आपका D नमबर ठीक है अंगला कोस्चन देखो अग्ये ने कुल कितने सब्तकों का प्रिकासन किया अग्ये ने कुल कितने सब्तकों का प्रिकासन किया 5, 4, 3 या 2 अग्ये ने कुल कितने सब्तकों का प्रिकासन किया और सबी लोगों ने बताया कि सर अग्ये ने कुल कितने सब्तकों का प्रिकासन किया तब उत्तर चला जाता है पांच, चार, तीन, या दो उत्तर उत्तर आया चार पहला उन्नीस सो तेतारीस ठीक है दूसरा उन्नीस सो इंक्यावन तीसरा उन्नीस सो उन्सट चोथा उन्नीस सो उन्नियासी ये चार तार सब्तक प्रकासित हुए थे दोस्तों है ना इसको याद रख लेना ये चार तार सब्तक जिने सब्तक बोला जा तो यह चार हुए थे हैंना भूषन का बास्त्विक नाम पहुतन का बास्त्विक नाम क्या था इस दोस्तों को पढ़ा भूशन आपको पता है कि इनकी एक रचना है सिवराज भूशन जो मैंने कई बार आपको बताई है इस सिवराज भूशन में 105 अलंकारों का बर्णन किया जबकि आपको पता है बरत मुनी ने मातर 4 अलंकार माने 4 अलंकार बरत मुनी ने मातर 8 रसों को माना चार अलंकारों को माना है ना जबकि सिवराज भूषण में 105 अलंकारों का उल्लेक है रचनाकार कौन है भूषण है भूषण का बास्तविक नाम क्या है तो आपको बताना है घंस्याम भूषण का बास्तविक नाम क्या है घंस्याम यानि कि ये नम्मर आपका बिलकुर सही है हैना सतरंज सतिका किर्ती की रचनाकार कौन है ऐसे सभी साती वीडियो को लाइक करें जो हिंदी साहित पढ़ना चाहते हैं हिंदी साहित के एक्जामों में रेगूलर दोस्तों अध्यन करना चाहते हैं हिंदी साहित को बहुत स्ट्रॉंग बनाना चाहते हैं और हिंदी साहत में दोस्तो महारत हासिल करना चाहते हैं, वो सा 20 सभी जोड़ी रहे चैनल से, एप डाउनलोड करने sharp study classes, regular अध्यन करें, है ना अध्यन इतना हो जाएगा कि हंदी साहत में कुछी दिनों में आप दोस्तो बहुत अच्छे हो जाएगा, ऐसे ऐसे student होुआ है, दोस्तो जो 0 लेविल से आयते और 0 लेविल से जाकर कि आज उनका selection हुआ है ना तो दोस्तो सतरंज सतिका किर्थी के रचनाकार कौन है ये आप से पूछा गया भेकारी दास है क्या रास विहारीût है क्यूंबर रस निदी तब आपका उत्तर सीधा जाता है भेकारी दास सतरंज सतिका ये वेकारी दास की रचना है ये नमबर आपका बिलकूर सही हो जाता है ये नमबर राइट आंसर है वेकारी दास के रीती बद्ध काब धारा के कभी हैं इनको यात करदा है इनमें से पहले थे सिवाजी तो दूसरे कौन थे हैं आपनने पड़ा है कि सर सिवा को बखानों की बखानों 6 साल को सिवा को बखानों की बखानों चशत्रे साल को है ना और भूसरन दो रاجाओं के दरवारी कभी थे ए आप से पूचा गया पुरिनमे से पहले सिवाजी थे तो दूसरे कौन थे दूसरे कौन थे महाराना प्रताप बोले नहीं राना सांगा ये भी नहीं तो कौन थे? 13 साल ते 36 साल ते 3 नंबर आपका सही हो जाएगा 3 नंबर जिनों ने बताया राइट आंसर है very good सबी लोगों ने आंसर सही बताया है दोस्तो अब दोस्तो यहां पर आपको याद रखना है कि यहां पर इसी प्रकार से अध्यन करने के लिए ये 2020 टेस्ट सीरेज आपके लिए लांच की गई यानि कि दोस्तो सेल्फ स्टरी किलास ये सेप में आपके लिए रभीबार और गुरुबार को ये बिलकुल 2020 टेस्ट सीरेज होती है बहुत सारे टेस्ट उपलब्द हो चुके हैं इनको आप लोग लगा सकते हैं है ना उसके बाद दोस्तों एक निचोड किलास आपके लिए पैड़ बालों की जिरों ने कोर्स में एड़िसल लिया है हिंदी साहित में स्पेसल क्या है क्या है आधूने काल नाटक पन्यास में स्पेसल क्या है उसकी कलास चलती है धाई वजे यानि कि दो वच्च के 30 मिनट पर कलास चलती है वो आपको बताया जाता है या खिर आधिकाल में कौन-कौन से question हमेशा पूछे जाते हैं भक्तिकाल में कौन-कौन से question हमेशा पूछे जाते हैं उन पर हम चर्चा करते हैं तो यसे course में दोस्तों अगर आपको एड़ीसल लेना है अभी offer है offer का लाब उठाते हुए course में एड़ीसल ले सकते हैं नया batch start हुआ है नया batch की वीडियो डाउट्स वाले वीडियो बहुत सारी चीज़ें आपको जहां पर मिलने वाली है वो ऐसा दोस्तों आपके लिए एक मात्र प्लेट फाम है self study classes एप ठीक है नरंजन जी अजय कुसबाहा पूजा जी सुनीता जी सुधा जी रीता गीतिका जी बहुत बढ़िया अदिती जी नीरू लालदास भीनू जी अर्सदीप हर्शिता जी चंचल जी बहुत बढ़िया सबी लोग इसी प्रकार से अध्यन करें संगीता प्रमोद नौदीप जी, पूनम जी, प्रमोद नरूपम जी, अभिलासा, राममूरत प्रबीन ओजा जी, अनिल कुमार जी, और सरमिला जी, बहुत बढ़िया ओपी जी, लाल दास जी, रंजना जी, लबली जी, सियो कुमार सेलेस जी सेव सभीता जी और लबली ठाकोर जी सबी सातियों को धन्नबाद उदय उदय जी प्रतिमा बहुत बढ़िया प्रमोद जी अरुन राजपूज जी कुमारी हैमा जी नीरज जी गीतिका जी बबीता जी पूजा बर्मा जी बीनू जी खुरेशी जी बहुत बढ़िय रीता जी सरिता जी और बालमकुंद जी बहुत बढ़िया किरण जी सौनू सिंग जी रती पाल जी मास्टर अधिगम बरका जी ठीक है और हमानी जी सरोज बहुत बढ़िया धन्नवाद सीता देवी जी प्रमोध जी पूजा सिंग जी पूजा रानी जी और दिब्या जी बहरी गोट बहुत बढ़िया दोस्तो एकजाम पार में दस बजे किलास होगी वो भी आप अटेंड कर सकते हैं पढ़ सकते हैं ठीक है और इस लाइब किलास से हमेशा जुड़े रहें ममतायादाव सौनू सिंग पूनम जी बोहित रीना जी ठीक है और अध्यान करते रहें यह अध्यान आपका बना रहेगा जिन भी सातियों को एप में दोस्तो बो लेना है एड़ बीसल लेना है नीचे नमबर चल रहे हैं बाटसप नमबर है बासट रे सट बाला बासट रे सट एती जीरो पांच छ्यासी वा धन्नबाद लाइक सेयर करती रहें गीतिका जी सौनु जी और कमलेश जी आसा जी मंजीत खुसी जी सुरेंदर जी प्रेंका बहुत बढ़िया नीतु सोबानाद जी धन्नबाद सभी सातियों को जितने हमारे साती हैं मैं तो बोलता हूं सभी साती सबसे कम प्राइज में सबसे अच्छा मटेरियल सबसे पूरी मेहनत के साथ आपके लिए दोस्तों हम लगे हुए हैं तो जितने साती हैं सभी साती अड़िशन लेके इंद्रेश जी अपना अध्यान कर सकते हैं और हम भी आपकी दोस्तों ठीक है बिलकुल है ना नितु जी नितु गुपता जी ब जानने बात